नमस्कार, आप देख रहे हैं shubh 24 news चैनल। मैं हूं प्रिया। बढ़ता जा रहा है कोरोना का प्रकोप, प्रदेश में नई गाइडलाइंस के तहत की सख्ती। देश में चल रही हजारों उथल-पुथल के बीच कोरोना संक्रमण दिनों दिन बढ़ता ही जा रहा है। हालात अब बद से बदतर होते जा रहे हैं। RAJASTHAN में एक्टिव केसों की ग्राफ की तेजी से ऊपर जा रहे हैं। राज्य में कुल एक्टिव केस चौवालीस हजार नौ सौ पाँच पर पहुंच चुके हैं। वहीं नवंबर में जब कोरोना की पहली लहर पीक पर थी, तब भी पूरे राज्य के एक्टिव केस इतने आंकड़ों पर नहीं थे, जो आज करीब पैंतालीस हजार के पार हैं। बीते 24 घंटों में आंकड़े की बात करें तो राज्य में कुल 6,200 नए मरीज मिले हैं, जबकि 29 लोगों की मौतें दर्ज की गई हैं। कोरोना के मामलों की बढ़ती संख्या को देखते हुए जिला प्रशासन ने JAIPUR शहर में उनहत्तर माइक्रो कंटेनमेंट जोन्स घोषित किए गए हैं। JAIPUR के माइक्रो कंटेनमेंट जोन में शामिल है मालवीय नगर क्षेत्र के जोन पाँच, जवाहर नगर, बजाज नगर, जवाहर सर्किल और मानसरोवर। वहीं मानसरोवर के एसएफएस इलाके में कोरोना पेशेंट मिलने से धारा 144 लगी हुई है, जिसके तहत पूरे इलाके में किसी भी प्रकार की हलचल पर प्रतिबंध रहेगा। राज्य में बुधवार को नई गाइडलाइंस जारी की गई हैं, जिसके तहत शाम 6 बजे से सुबह 5 बजे तक नाइट कर्फ्यू रहेगा। सरकारी दफ्तर 4 बजे से बंद हो जाएंगे। इसी के साथ सभी जगह सख्ती बढ़ती जाएगी। वहीं पूरे देश में कोरोना की स्थिति देखें तो देश में एक्टिव केस चौदह लाख इकहत्तर हजार पाँच सौ बानवे हो गए हैं, जिनमें से कुल 125 की मौतें हो गई हैं। कोरोना संक्रमण जितना हमारे स्वास्थ्य के लिए हानिकारक है, उतना ही हमारी आर्थिक स्थिति के लिए भी है। रिपोर्ट्स की माने तो इस बीमारी का असर हम पर आजीवन रहने वाला है। वैक्सीनेशन आप तक पहुंचे, जनसामान्य तक पहुंचे, उससे पहले हम आपसे अनुरोध करते हैं कि मास्क पहनें, सोशल डिस्टेंसिंग के नियमों का पालन करें और अपने तथा अपने परिजनों के स्वास्थ्य का ध्यान रखें।